नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। अगर आप class 10th का स्टूडेंट है और अगले साल बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको class 10th का Social science का geography का हम टॉप 30 क्वेश्चन बताऊंगा। इससे पिछला वीडियो में आपको हिस्ट्री के टॉप 30 क्वेश्चन बताया था। अगर आप वह वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या लास्ट में मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन को देख लेते हैं तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व हो जाएगा और साथ में आपका subjective लगभग पूरे बन जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है संसाधन को परिभाषित करें। दूसरा है संसाधन नियोजन क्या है। थर्ड क्वेश्चन है भूमि ह्रास को रोकने के लिए 5 प्रमुख सुझाव दे। फोर है नदी घाटी परियोजना के मुख्य उद्देश्य लिखिए। हम इस वीडियो में सिर्फ आपको क्वेश्चन बताएंगे, अगर आपको आंसर चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा हम कि इसका भी एक दो वीडियो बनाकर सभी का आंसर भी आपको समझा दूं, समझ गए। तो फिफ्थ क्वेश्चन है वन विनाश के मुख्य कारकों की लिखे। जल प्रदूषण रोकने के उपाय की चर्चा करें। वन के पर्यावरणीय महत्व का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 8 है चिपको आंदोलन क्या है। क्वेश्चन नंबर 9 है हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 10 है खनिज के संरक्षण एवं प्रबंधन से क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है कोयले के 4 प्रकारों के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर 12 है भारतीय कृषि के 5 प्रमुख विशेषताओं को लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन जीवों के ह्रास के 4 प्रमुख कारकों को उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर 14 है सौर ऊर्जा से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है भारतीय कृषि के निम्न उत्पादकता के कारणों का संक्षेप में वर्णन करें। यानी इसका मतलब यह है कि जो भारत के कृषि है उसका उपज कम होता है, इसका मुख्य कारण क्या-क्या है ये वर्णन कीजिए इसको, समझ गए। छठ अगला क्वेश्चन है गहन कृषि की विशेषता को लिखें। क्वेश्चन नंबर 17 है उपभोक्ता उद्योग से आप क्या समझते हैं। 18 है भारत के प्रमुख राष्ट्रीय जलमार्ग के बारे में लिखिए। 19 है विनिर्माण से आप क्या समझते हैं। विनिर्माण से आप क्या समझते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 है। अगला है वायु परिवहन की प्रमुख विशेषता को लिखिए। और 21 है भारत में सड़कों के प्रादेशिक वितरण का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 22 है भारत के लिए जल मार्ग का क्या महत्व है। क्वेश्चन नंबर 23 है बिहार में बाढ़ की स्थिति का वर्णन करें। क्वेश्चन नंबर 24 है समुच्च रेखा से आप क्या समझते हैं, इसकी दो विशेषता कौन-कौन सी है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है प्रदूषण को नियंत्रण करने के क्या उपाय है।
ये काफ़ी आसान क्वेश्चन सब है और अगर आप इसको समझिए सबसे पहले इस क्वेश्चन को तो आपको क्या करना होगा, समझना होगा, रटना नहीं होगा। इसमें अगर समझते हैं तब आप अच्छे से लिख पाइएगा, समझ गए। और ये आपका टेस्ट भी हो सकता है कि आप जरूर भूगोल पढ़े होंगे तो आप देखिए कि इसमें से आपको सभी क्वेश्चन बनता है या नहीं बनता है, तो नहीं बनता है तो फिर से इसको क्या कीजिए, देखिए और समझिए। अगला क्वेश्चन है, सतत विकास से आप क्या समझते हैं, जल संसाधन के क्या महत्व है और लौह अयस्क के प्रकारों के नाम लिखिए। और तीस है, सार्वजनिक और निजी उद्योग में अंतर बताइए। तो यही थर्टी क्वेश्चन है, आप इसको क्या कीजिए जरूर देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब है। इसको आप समझते हैं ना तो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव भी बन जाएगा, समझ गए। तो इसको भी आप जरूर ध्यान में रखिए। और जैसे मान लीजिए कोयले के चार प्रकार के नाम लिखिए, तो इसमें आपको पूछ देगा कि सबसे उच्च कोटि का कोयला क्या है, निम्न कोटि का कोयला क्या है, तो इस सबको आप अच्छे से ध्यान में रखिए और समझिए, समझ गए। तो यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में दोस्तों के पास शेयर भी जरूर करें। और हाँ, आप हिस्ट्री का टॉप थर्टी क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो अभी आपको स्क्रीन पर नजर आता होगा, जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं, वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर एक और इक्को का हम टॉप थर्टी क्वेश्चन बताऊंगा, तब तक के लिए इस वीडियो के यहीं पे ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।